हेलो फ्रेंड, इस वीडियो में जो डॉगी आप देख रहे हैं, इस बेचारे के पैर पर एक इंसान ने रोड से सरिये से इसको मार दिया था। जख्म काफ़ी गहरा हो गया था, जख्म में काफ़ी कीड़े पड़ गए थे। जब मुझे इसके बारे में मालूम हुआ, मैंने इसका रेस्क्यू किया और हमने इसका इलाज किया। इसका इलाज लगभग 40-50 दिन के आसपास चला है। अब ये पूरी तरह से ठीक हो गया है। पैर पे क्योंकि ये चाटता रहता था, इसलिए वहाँ पे कुछ एंटीबायोटिक नहीं लगा सकते थे। तो फ्रेंड चलो मैं बताता हूँ मैंने इसका इलाज कैसे किया है। फ्रेंड मैंने इसको आइवरमेक्टिन के शुरू में एक एम एल का इंजेक्शन इसके जख्म में डाल दिया था अंदर, उससे उसी सेकंड सारे कीड़े मर गए थे, सारे कीड़े बाहर निकाल दिए थे। और फिर वहाँ पे स्वेलिंग आई हुई थी। मैंने निमोसलाइड हंड्रेड एम जी की टैबलेट इसको हर रोज़ एक टैबलेट दिया करता था। लगभग पाँच दिन तक मैंने इसको टैबलेट दी है निमोसलाइड हंड्रेड एम जी की। और फ्रेंड मैंने तीन चार दिन बाद फिर एक एम एल का इंजेक्शन का यूज किया है इसके ऊपर। और इस तरीके से मैंने थर्टी डेज में टोटल छः एम एल इंजेक्शन इसका ऊपर यूज किया है आइवरमेक्टिन का। आप इसकी जगह आइवरमेक्टिन की नियोमैक की टैबलेट आती है, आप वीडियो के शुरू में देखें, और वो इस तरह के डॉगी को आप पाँच से छः खिला सकते हैं तीस दिन में, इससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं देनी है। और अगर जख्म ज़्यादा काफ़ी गहरा है तो अगले तीस दिन में तीन चार टैबलेट और दे सकते हैं। इसके अलावा आप फ्रेंड डिस्क्रिप्शन चेक करें, उसमें मैंने एक दो एंटीबायोटिक के नाम लिखे हुए हैं, वो आप हर रोज़ उसको खिला सकते हैं। कुछ समझ नहीं आता आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, मुझे उसकी वीडियो सेंड कर सकते हैं, मैं आपको गाइड कर दूंगा। पर फ्रेंड जो इस तरह के केस होते हैं बहुत ही सिंपल होते हैं, जैसे किसी को खुजली हो गया हो या जख्मी हो गया हो, कीड़े पड़ गए हों, सिर्फ इस नियोमैक की टैबलेट से जो आइवरमेक्टिन इसका कंटेन है इसी से ही ठीक हो जाते हैं। और बहुत ही सिंपल है फ्रेंड, आप किसी भी बर्फ़ी लड्डू में डालकर टैबलेट को उसके सामने रख सकते हैं, डॉगी उसको खा लेगा, आपको उसको हाथ लगाने की भी जरूरत नहीं है, इसको ड्रेसिंग करने की भी ज़रूरत नहीं है। ये मेडिसिन इतनी पावरफुल होती है। कोई डॉगी ड्रेसिंग कराते हैं तो बहुत अच्छी बात है, उसके आप बीटाडीन लिक्विड या हिमैक्स की ट्यूब या नेगासैन डस्टिंग पाउडर जो भी आपको, आप डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं, उसमें मैंने कुछ दवाइयों के नाम लिखे हैं। फ्रेंड नियोमैक की जो आइवरमेक्टिन जिसका कंटेन है, ये टैबलेट देनी ज़रूरी है, इससे कीड़े भी मरते हैं। और फ्रेंड इसका जो है लॉन्ग टाइम तक इसका जो है बॉडी में असर रहता है, लगभग एक हफ्ते तक इसका एक टैबलेट का असर रहता है। आप इसको चार पाँच दिन के गैप पे खिला सकते हैं, पाँच छः से ज़्यादा बिल्कुल नहीं देनी है, इससे उसके सारे कीड़े मर जाएंगे। और कुछ भी आप एंटीबायोटिक टैबलेट और भी यूज कर सकते हैं, जो बारह घंटे गैप पे देनी होती है, बहुत सी टैबलेट चौबीस घंटे के गैप पे देनी होती है। आपको कुछ समझ नहीं आएगा आप मुझे कमेंट करना, मैं आपको अपना व्हाट्सअप नंबर दूंगा। मैंने व्हाट्सअप नंबर लिख दिया है डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से चेक कर सकते हैं और मुझे इस तरह के डॉगी की वीडियो सेंड कर सकते हैं, मैं आपको गाइड कर दूंगा। प्लीज़ फ्रेंड मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ, हाथ जोड़ता हूँ, आप जो है इस तरह के डॉगी की हेल्प करें प्लीज़।